नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है उत्तराखंड स्पेशल क्लासेस सीरीज, जिसमें हम उत्तराखंड की लोकोक्तियां, जो प्रमुख मुहावरे हैं, उनको यहाँ पर कवर कर रहे हैं, जिसमें आपको गढ़वाली कुमाऊनी की जो फेमस लोकोक्तियां हैं, जो प्रचलित हैं काफ़ी ज़्यादा, जिनके चांस हैं पेपर में आने के, केवल सिलेक्टेड लोकोक्तियों को यहाँ पर कवर करते हैं और उनको समझने का प्रयास करते हैं, उनकी शब्दावली को समझने का प्रयास करते हैं। ये हमारी उत्तराखंड स्पेशल क्लास की चौथी क्लास होगी। इससे पहले हमने तीन क्लासेस में 80 से ज़्यादा लोकोक्तियों को कवर किया है। अगर आपने उन क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। इसके अलावा इसी सीरीज की जो हमारी पहली वीडियो थी, उसमें हमने उत्तराखंड की बोलियों और भाषा के ऊपर डिटेल में बात करी है, उसे भी आप प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं, जिसमें आपको गढ़वाली बोली, उसकी जो उपबोलियां हैं उनके बारे में जानकारी, कुमाऊनी बोली, उसकी उपबोलियां, सारी जानकारियां आपको मिल जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की वीडियो में भी आपको राज्य की प्रमुख लोकोक्तियां और मुहावरे भी यहां पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला यहां पर लोकोक्ति है अकल ऐच ठोकर खे बेर। इसका क्या मतलब हुआ? तो कुमाऊनी लोकोक्ति है अकल ऐच ठोकर खे बैर। इसका मतलब हो गया कि जो अकल आती है वो ठोकर लगने के बाद आती है। तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा? इसका अर्थ हो जाएगा अनुभव से ही ज्ञान प्राप्त होता है। जो अकल आती है, बिना अनुभव के आपको अकल नहीं आती है, बिना अनुभव के आपको ज्ञान प्राप्त नहीं होगा। तो ठोकर लगने के बाद ही अकल आती है, ठीक है। इसके लिए उत्तराखंड में इस लोकोक्ति का प्रयोग किया जाता है। अगला है हमारा पूत आपणो न्याय बिराणो। इसका क्या मतलब हो गया? बिराण शब्द बहुत बार हमने देख लिया, पेपर में भी आया था। बिरण मतलब पराया हो गया, ठीक है। अब आप धीरे-धीरे शब्दों को समझने भी लगेंगे जब आप इन लोकोक्तियों को कवर करेंगे। तो पूत अपनो यानी जो पुत्र है वो अपना है, लेकिन जो न्याय होता है वो बिराण होता है या वो पराया होता है। इसका मतलब यह हो गया अपना हो या पराया, अपराध का दंड प्रत्येक व्यक्ति को भुगतना ही पड़ता है। पुत्र आपका हो सकता है लेकिन न्याय आपका नहीं है। न्याय सबके लिए होता है। अगर कोई अपराध है आपने किया है तो दंड चाहे वो अपना हो या पराया हो, सबके लिए बराबर होगा। यानी पुत्र अपना है लेकिन न्याय कभी अपना नहीं होता। तो इसका अर्थ हो जाएगा अपना हो या पराया, सबको दंड यहां पर भुगतना ही पड़ेगा। इसके लिए उत्तराखंड में कहा जाता है पूत आपणो न्याय बिराणो, ठीक है।
अगला है अगास थुक्यू पड़यू मुख, इसका क्या मतलब हुआ? आगास यानी, इसको भी हमने कई बार देखा है, आगास यानी आकाश की बात हो रही है। थुक्यू मान ले थूक हो गया, तो आकाश की तरफ थूकना और वापस वो अपने ही मुंह पर पड़ना, यानी दूसरों के लिए बुराई की और खुद पर आ पड़ी, दूसरों के लिए खड्डा खोदा और खुद उसमें गिरना, तो आकाश पर थूका और मुंह पर आ गिरा, इसके लिए क्या अर्थ हो जाएगा? दूसरों के लिए बुराई की और खुद पर आ पड़ी, इसको आपने ध्यान रखना है। अगला है डानी डानी कफाई कफाई, इसका मतलब क्या हो गया? डानी डानी कफाई कफाई का मतलब हो गया कि एक पर्वत से दूसरे पर्वत पर आप जा रहे हैं, एक काफल के पेड़ से दूसरे काफल के पेड़ पर जा रहे हैं, यानी निरर्थक घूमना फिरना। क्वेश्चन आ जाएगा, बताइए राज्य में निरर्थक घूमने फिरने के लिए किस लोकोक्ति का इस्तेमाल होता है, या सीधा दे देगा डानी डानी कफाई कफाई का मतलब क्या हुआ? बेमतलब इधर उधर घूमना, ठीक है। अगला है आगो जसोन छारो जैसो, तो आगो जसो न छारो जैसो, इसका मतलब क्या हुआ? ना आग के जैसा है ना राख के जैसा है, यानी कोई पहचान न होना। इसके लिए उत्तराखंड में कहा जाता है आगो जसो न छारो जैसो, ना आग के जैसा है ना राख के जैसा है, तो फिर आपकी पहचान क्या है? इसका मतलब हो गया कोई पहचान ना होना, ठीक है। अगला है नामाक ठुल दर्शनाक नान, इसका क्या मतलब? हिंदी की एक फेमस इसके लिए मुहावरा आता है, नाम बड़े और दर्शन छोटे, यानी नाम के विपरीत गुणों का होना। तो यही उत्तराखंड में कहा जाता है नामाक ठूल दर्शनाक नान, यानी नाम बड़े और दर्शन छोटे। जो ख्याति है वो केवल नाम की है, लेकिन जो वास्तविक गुण है वो नहीं है, ठीक है। रावणो जसो हन गर्वी, इसका क्या मतलब हुआ? रावण जैसा अभिमानी, इसके लिए कहा जाता है लोकोक्तियों में रावण जैसो हन गर्वी, यानी कि अपने आप पर गर्व करने वाले प्रवृत्ति वाले जो व्यक्ति होते हैं उनके ऊपर यह कहा जाता है, उनके लिए कहा जाता है रावण जैसो हन गर्वी हो गया, रावण जैसा अभिमानी हो गया। जे गौ जाननी वे गौक बाट की पूछनू, इसका क्या मतलब हुआ? जे गौ जाननी यानी जिस गांव जाना नहीं है वे गांव का बाट, बाट मतलब होता है रास्ता, उस गांव का रास्ता क्यों पूछना, यानी जिस बात से कोई संबंध ना हो उसके विषय में जानकारी क्यों हासिल करनी चाहिए। जिस चीज से आपका कोई लेना देना नहीं है उस विषय में जानकारी लेकर आप क्या करेंगे, उसी के लिए कहा जाता है उत्तराखंड में जिस गांव जाना नहीं है उस गांव का रास्ता क्यों पूछना, उसी को कुमाऊनी में कहते हैं जे गांव जाननी वे गांव बाट की पूछनी, ठीक है। अगला है कने कने कोण करण, इसका क्या मतलब हो गया? कने कने कोण करण मतलब हो गया खुजा खुजा कर वहां पर बड़ा सा घाव कर लेना। तो छोटी बात को बढ़ाकर बड़ी समस्या बना लेना, इसके लिए उत्तराखंड में कहा जाता है कने कने कोण करण, यानी छोटी बात को आपने बढ़ा बढ़ाकर उसे एक बड़ी समस्या के रूप में बदल दिया।
अगला है तेरी तोली त्यारे मुख में रोली। इसका क्या मतलब हो गया? त्योली एक प्रकार के बर्तन को कहा जाता है कुमाऊनी में, तो तेरी तोली तेरे ही मुंह में रहेगी, इसका मतलब हो गया किसी का एहसान लेने से मना कर देना। और इसका दूसरा मतलब भी होता है कि किसी का एहसान उतार कर अपना क्रोध प्रकट करना। तो दोनों आपको ध्यान रखने हैं। क्रोध के भाव से मना कर देना वो चीज कही जाती है तेरी तौली त्यारे मुख में रौली। ठीक है, नेक्स्ट है थुपुड़ लगान, फेमस मुहावरा, इसका क्या मतलब हुआ? थुपुड़ लगान का मतलब हो गया किसी चीज का ढेर लगा देना। तो किसी चीज का ढेर लगा देना यानी किसी वस्तु का बहुतायात से होना, उसके लिए मुहावरा होता है थुपुड़ लगान। ठीक है, जैसे एक क्वेश्चन आया था ना उत्तराखंड में आया था आपसे कि सिंह पलियाणे का मतलब क्या होता है, तो वो मुहावरा था। ऐसा ही पूछ लेगा, बताइए थुपुड़ लगाने का मतलब क्या होता है, तो किसी चीज का बहुतायात से होना उसे कहा जाता है थुपुड़ लगान। इसी प्रकार अगली मुहावरा है जिमोड़ जस पूड़। इसका क्या मतलब हो गया? जिमोड़ जस पूड़ मतलब हो गया ततैयों के झुंड के जैसा। जो ततैये होते हैं उनके झुंड जैसा। और ततैये आप जानते हैं काफी ज्यादा आक्रामक होते हैं, डंक जब मारते हैं तो काफी तीखा डंक मारते हैं, तो इसके लिए कहा जाता है झिमोड़ जसपुड़। इसका मतलब हो गया आक्रामक व्यक्तियों का एक समूह। तो राज्य में आक्रामक व्यक्तियों के समूह के लिए कौन सा मुहावरा इस्तेमाल होता है? झिमोड़ जसपुड़। ठीक है, नेक्स्ट है खुट पलटन। इसका क्या मतलब हो गया? खुट मतलब होता है पैर, पैर पलटना, इसका मतलब हो गया मन ही मन क्रोधित होना। जैसे सिंह पलियाणे का मतलब क्या होता था? युद्ध के लिए तैयार रहना, लड़ाई झगड़े के लिए तैयार होना। उसी प्रकार खुट पलटन का मतलब क्या हो गया? मन ही मन क्रोधित होना। ठीक है, इसी प्रकार पैरों से ही रिलेटेड, खुटों से ही रिलेटेड एक और आता है खुट खजाना। इसका क्या मतलब हो गया? यानी पैर खुजलाना, एक जगह पर स्थिर ना रहना, उसके लिए कहा जाता है खुट खुजलाना, यानी इसके पैर लगातार खुजलाते रहते हैं, एक जगह पर ये टिक नहीं सकता। और एक होता है खुट टेकण, यानी पैर टिकाना, अपने लिए थोड़ा सा स्थान वहां पर बना लेना, अपने आप को वहां पर स्थापित कर लेना, उसके लिए कहा जाता है खुट टिकण। ठीक है, अगला है अक्ल दाण फूटण। इसका क्या मतलब हो गया? अकल के दांत गिरना। इसका मतलब यह होता है जो अकल दाढ़ होती है उसका निकल आना, यानी उम्र से परिपक्व हो जाना। तो अकल दाढ़ फूटण का मतलब अकल दांत का आना, यानी उम्र से परिपक्व हो जाना। ढीठ लागण मुहावरे का अर्थ क्या होता है? ढीठ लागण, जैसे कहा जाता है कि इसको ढीठ लाग यानी कुदृष्टि से यह प्रभावित हो गया। तो ढीठ लागण यानी नजर लगना। अगर हम सिंपल भाषा में बात करें तो उत्तराखंड में नजर लगने के लिए क्या मुहावरा इस्तेमाल होता है? ढीठ लागना। अगला है छमखान। छमखान का मतलब क्या हो गया? अचेत हो जाना। ठीक है, पूछा जा सकता है।
अगला मुहावरा है हमारा काज न्योतण। काज न्योतण यानी कि अपने काज में, कार्यों में निमंत्रण देना, तो शुभ कार्य का न्योता देना उसे कहा जाता है काज न्योतण, ठीक है। अकलौक बैरी, इसका क्या मतलब हो गया? काफी प्रचलित मुहावरा है। अकलक बैरी यानी कि अकल का दुश्मन हम जिसको कहते हैं, कम अकल का व्यक्ति, अकल का दुश्मन यानी महामूर्ख हम जिसको कहते हैं, ठीक है। तो उसी को लोकोक्तियों में, मुहावरों में, कुमाऊनी में क्या कहा जाता है? अकलक बैरी, ठीक है। अगला है खाल पड़न। खाल पड़न मतलब क्या हो जाएगा? खाल पड़न का मतलब होता है बैठ जाना या शांत पड़ जाना, इसको कहा जाता है। इसके लिए कहा जाता है अचानक किसी अंग का निर्जीव हो जाना, उसके लिए इस्तेमाल होता है मुहावरा खाल पड़न, ठीक है। खोरी आग लागण, इसका क्या मतलब हो गया कुमाऊनी में? खोरी आग लागण, इसका मतलब सिर में आग लगना, और सिर में आग लगना यानी दुर्भाग्यपूर्ण होना, ठीक है। इसको आपने ध्यान रखना है। खोरी आग लागण मतलब क्या हुआ? सिर में आग लग गई, और सिर में आग लगना यानी दुर्भाग्यपूर्ण होना। अगला है पेट पसी गयो, इसका क्या मतलब हुआ? पेट पसना या पेट में गड़ गया, इसका हिंदी में अर्थ यह होता है कि पेट में गड़ जाना, यानी किसी व्यक्ति पर किसी बीमारी अथवा नकारात्मक ऊर्जा का अत्यधिक प्रभाव होने के लिए कहा जाता है पेट पसी गयो, ठीक है। अगली है खाई की जानो भूखे बात, इसका क्या मतलब हो गया? यानी खाया हुआ व्यक्ति क्या जाने भूखे की बात, इसका अर्थ हो गया जिसने कभी कष्ट सहा ही नहीं वो कष्ट का क्या अनुभव जानेगा। तो खाई व्यक्ति या खाई की जाणू भूखे की बात, यानी खाने वाला व्यक्ति है, जो खाया हुआ व्यक्ति है वो क्या जानेगा भूखे की बात, जिसने कभी कष्ट नहीं सहा वो कष्ट का दर्द क्या जानेगा। अगला है सौन मरी सासू भादो आए आंसू, इसका क्या मतलब हो गया? यानी सावन में सांस मरी और आंसू आपके भादों में आ रहे हैं, यानी बहुत देर से किसी चीज का एहसास होना, इस चीज के लिए ये वाली लोकोक्ति कुमाऊनी में कही जाती है। जेक ब्या बीस मुखले ने लिया, इसका क्या मतलब हो गया? यानी जिसकी शादी है, जिसका ब्याह है, उसी को साथ ना लाना, यानी विषय वस्तु पर ही बात ना करना, इधर उधर की बातें करना, उसके लिए इस लोकोक्ति का कुमाऊनी में इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगली है अति खान भसम जान, इसका क्या मतलब हो गया? अति खान भसम जान यानी कि बहुत ज्यादा खाना हानिकारक होता है। तो इसका जो भावार्थ होता है, इस लोकोक्ति का जो अर्थ है वो ये होता है कि किसी भी वस्तु की अति होने से होने वाली हानि, किसी भी चीज की अगर अति होगी तो वो हमारे लिए हमेशा खराब होता है, हमारे लिए हमेशा हानि का विषय होता है। तो किसी भी चीज की अति नहीं करनी चाहिए। यही बात कौन सी कुमाऊनी लोकोक्ति कहती है? अति खान भसम जान, ठीक है, किसी भी वस्तु की अति से होने वाली हानि।
अगली है आठ जय बाकरी नौ ढाकरी। इसका क्या मतलब हो गया? आठ बकरियां हैं और नौ गडरिये हैं, यानी किसी कार्य के लिए आवश्यकता से अधिक लोगों का एकत्रित हो जाना, यानी आठ बकरियां हैं और उनको संभालने के लिए नौ गडरिये रखे गए हैं, तो किसी भी एक काम में आवश्यकता से ज्यादा लोगों का आ जाना, एकत्रित हो जाना, उसके लिए इस लोकोक्ति का इस्तेमाल किया जाता है। आठ जय बाकरी नौ ढाकरी। ठीक है, अगला है ऋषि खवो आपड़ू घर। इसका क्या मतलब हो गया? ऋषि खवो आपड़ू घर यानी कि जो गुस्सैल व्यक्ति होता है वो अपने ही घर को फूंक देता है, अपने ही घर का नुकसान करता है। तो इस लोकोक्ति का अर्थ हो गया क्रोध में हमेशा अपना ही नुकसान होता है या क्रोध में अपना ही नुकसान करना। इसके लिए क्या कहा जाता है? ऋषि खवो आपड़ू घर। ठीक है, और आज का अंतिम है खान पीन ठीके भाण धून झिके। इसका क्या मतलब हो गया कि खाना पीना ठीक था लेकिन भांडे यानी जो बर्तन है वो अब ज्यादा धोने पड़ेंगे। खाना पीना कम है और जितना खाया पिया नहीं उससे ज्यादा बर्तन गंदे हो गए, यानी लाभ कम हुआ और मेहनत आपको ज्यादा करनी होगी, या मेहनत ज्यादा करी और लाभ उसका कम हुआ। तो उसके लिए लोकोक्ति है खान पीन ठीके भाण धून झिके। ये खाना पिया कम और बर्तन धोने हैं अब ज्यादा, तो मेहनत ज्यादा लाभ हुआ कम। इसके लिए इस वाले लोकोक्ति का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हमने आज के वीडियो में जो प्रमुख लोकोक्तियां थी, मुहावरे थी, मैक्सिमम आपकी आज ज्यादातर या लगभग सभी आपकी कुमाऊनी लोकोक्तियों को हमने यहाँ पर कवर किया, और जो केवल सिलेक्टेड हैं जिनके आने के चांसेस हैं उन्हीं लोकोक्तियों को हम शुरुआत में कवर कर रहे हैं। अब तक चार पार्ट्स में हमने 115 के करीब लोकोक्तियों को, मुहावरों को यहाँ पर उत्तराखंड की कर लिया है, जिससे आपको जो सिलेक्टेड हैं वो देखने को मिलेंगे, जिसमें आपको कुछ शब्दों के अर्थ यहाँ पर मिलेंगे, आपकी एक समझ डेवलप यहाँ पर होगी कि इन लोकोक्तियों को, इन मुहावरों को किस संदर्भ में, किस प्रकार, किस तरीके से गढ़ा जाता है और किस तरीके से इनके अर्थ होते हैं। इनको समझने में आपको मदद मिलेगी। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.